UJJAIN के सुप्रसिद्ध महाकाल मंदिर के सामने होटल में उस समय हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ जब एक युवक ने अपने पिता को उसकी प्रेमिका के साथ होटल के कमरे में रंगे हाथ पकड़ लिया। युवक अपने पिता और उसकी प्रेमिका का पीछा करते हुए ग्वालियर से जयपुर और जयपुर से UJJAIN तक पहुंच गया। हालांकि मामला पारिवारिक होने के कारण इस प्रकरण में कोई पुलिस शिकायत दर्ज नहीं हुई है, लेकिन एक पिता को गर्लफ्रेंड के साथ रंगे हाथ पकड़ने का वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। महाकाल मंदिर के सामने स्थित होटल हॉलिडे में उस समय हंगामा मच गया जब एक बुजुर्ग और एक महिला को कमरे में देख होटल पहुंचे युवक ने हंगामा शुरू कर दिया। हंगामा कर रहे युवक ने अपना नाम अंकुर बताते हुए कहा कि होटल के कमरे में जो ठहरे हैं वो कोई और नहीं उसके पिता आलोक चौधरी है और जो महिला उनके साथ है वो उनकी प्रेमिका है जो जबलपुर से UJJAIN पहुंचे हैं और पति पत्नी बनकर होटल के एक रूम में ठहरे हुए थे। हंगामा बढ़ता देख होटल संचालक ने बुजुर्ग और उनके साथ ठहरी महिला से तत्काल कमरा खाली करवा लिया।
गवर्नमेंट नौकरी इसी लालच में लगे थे ना, क्या बोला था आपने, वो सरकारी नौकरी करती है उसमें बहुत पैसा है, यही कुछ ऐसा ही कोई डायलॉग है ना।
ना को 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 ना को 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 ना कोनो डायलॉग नहीं, कोनो डायलॉग नहीं, कोनो डायलॉग नहीं।
देखते हैं सरकारी नौकरी भी देखते हैं। हाँ, उससे पैसे वाली पार्टी से पैसे ले लेंगे, ऐसे पैसे लेन देन हो रहा है इसमें, इसी, इसी बिस्तर में लेन देन हो रहा है किसमें हो रहा है?
हाँ हाँ हाँ। ना ना तू अब तो, ना तो, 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 तू चल निकल निकल यहाँ से निकल।
किसमें हो रहा है? निकाल के दिखाए कोई।
अंकुर चौधरी ने बताया कि उसके पिता आलोक चौधरी वर्ष बासठ ग्वालियर की एक निजी कंपनी में कार्यरत है, जबकि उनके साथ जो महिला है वो जयपुर में एफसीआई कंपनी में विकास अधिकारी के पद पर कार्यरत है। इन दोनों के बीच दोस्ती फेसबुक पर हुई थी और उसके बाद प्यार में बदल गई। दोनों कई बार एक दूसरे से बातचीत करते हुए भी घर वालों के द्वारा पकड़े जा चुके हैं।
का मम्मी के साथ बहुत ही ज्यादा दुर्व्यवहार है, मम्मी के चरित्र के ऊपर उल्टा सीधा बोलते रहते हैं और खुद ये सब काम करते हैं। जो वो खुद कर रहे हैं वो मम्मी के नाम से बोलते हैं और मम्मी को मेंटल काफी ज्यादा अरेस्ट करते हैं और बाहर वो ये सब करते हैं। उनका डिवोर्स का केस वेस भी चल रहा था म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में, लेकिन वो सब नए के चक्कर में वो, वो म्यूचुअली कुछ नहीं कर रहे, वो बाहर ये सब कर रहे हैं, दूसरा रिलेशन चला रहा है। आज से नहीं, काफी टाइम से चल रहा है, एक साल के करीब हो गया है। हमको शक था इसलिए हमने पीछा किया तो आज हमने देख लिया।
दोनों बुजुर्ग प्रेमी प्रेमिका की दोस्ती फेसबुक पर हुई थी। बुजुर्ग प्रेमिका फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में अफसर है, जबकि बुजुर्ग प्रेमी ग्वालियर का रहने वाला है।
अंकुर का आरोप है कि पैसों के लिए उसके पिता आलोक चौधरी ने एक महिला से दोस्ती की है और पैसों के लिए अब वो मां को मानसिक रूप से परेशान कर रहे हैं। फिलहाल पारिवारिक विवाद होने के चलते थाने में शिकायत दर्ज नहीं कराई, लेकिन अब एक बेटे द्वारा अपने ही पिता को होटल में गर्लफ्रेंड के साथ रंगे हाथ पकड़ने का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। UJJAIN से विजेंद्र यादव की रिपोर्ट।